Barmer Jaisalmer लोकसभा सीट से निर्दलीय प्रत्याशी, इंटरनेट और social media sensation Ravindra Singh Bhati ने दिल्ली में NDTV ऑफिस पहुंचकर NDTV Rajasthan की टीम से खास बातचीत की। ravindra singh bhati ने 4 जून को ऐतिहासिक चुनाव परिणाम आने और खुद की जीत का दावा किया है। खुद को जान से मारने की धमकियों पर भाटी ने कहा कि जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। उन्होंने कहा, मेरा काम धरातल पर और लोगों के बीच रहना है। भाटी ने कहा कि मैं 100% चुनाव जीतूंगा। भटके हुए युवाओं को सही रास्ते पर लाने का प्रयास रहेगा। उन्होंने युवाओं को मेहनत और संघर्ष करने का निवेदन किया और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का पॉजिटिव इस्तेमाल करने की अपील की है। चुनाव के दौरान अपने भाई को प्रचार से रोकने और क्षेत्र छोड़कर चले जाने के पुलिस के आदेश पर ravindra bhati ने कहा कि ये हार की बौखलाहट है, सरकार ने तुगलकी फरमान निकाला था। पेश है ravindra singh bhati से एक्सक्लूसिव बातचीत।
Rajasthan के बाड़मेर Jaisalmer से निर्दलीय लोकसभा प्रत्याशी ravindra singh bhati, जो कि इंटरनेट सेंसेशन भी हैं, आज हमारे साथ मौजूद हैं, दिल्ली आए हैं। रविंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है NDTV पर। आपकी तुलना भोजपुरी सुपरस्टार से की जाने लगी है, पवन सिंह को आप जानते हैं?
बिल्कुल जानता हूँ, बहुत मजबूती में चुनाव लड़े पड़े, उन्होंने खूब खूब बधाई देनी चाहूँ और निश्चित तौर में तो जीत रहा है जी।
Rajasthan में आपको धमकियां इन दिनों बहुत मिल रही हैं, कभी आपको धमकी किसी गैंग के नाम पर मिल रही है, कभी स्थानीय जो युवक हैं वो जाति के नाम पर धमकी दे रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है आपके साथ?
देखो, जाके रखे साइयां मार सके ना कोई, एड़ी बातें चलती रहे। हमारो काम है कि धरातल माथे रहे, लोगों के बीच में रहे काम करा और मैं जीवन भर करता रहा। बाकी तमाम जितना भी भटकियोड़ा युवा है, मारो तो निवेदन रहे है हमारे परिवार हूँ कि आप सब यहाँ भाइयों ना संभालो, यहाँ भविष्य उज्जवल है, पर एक गलत रास्ते माथे नहीं जावे, ये रो भी यहाँ सही रास्ते माथे ले जाऊँ तो प्रयास भी महासभा ने करना चाहिए।
4 जून ने रिजल्ट आ रही है, कई स्थिति देखो थे?
100% चुनाव जीत हाँ और ये जीत बाड़मेर Jaisalmer और बालोतरा जनता की जीत उसे।
एक बात ये भी कही जा रही है कि Rajasthan में जो आपका टिकट है उसको bjp में कटवाने में कुछ बड़े नेताओं का हाथ रहा, समाज के ही नेता शामिल रहे, क्या ये बात सही है?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो साहब, स्थितियां परिस्थितियां एड़ी होया करे, मैं मारो प्रयास करियो, प्रयास में ना हो सके कि कमी रह गई हुए जिकर वजह हमको नहीं मिल पायो।
हमारी एंकर शिवानी भी आपसे कुछ सवाल पूछना चाहती हैं। शिवानी, क्या-क्या सवाल हैं आपके मन में?
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए रविंद्र जी, सबसे पहला सवाल तो युवाओं को लेकर ही है, क्योंकि आ, सोशल मीडिया पर जो आपका भी क्रेज है, जिस तरीके से आ, आपको लोग पसंद कर रहे हैं, आपको फॉलो कर रहे हैं, सबसे पहला मेरा सवाल कि युवाओं के लिए क्या सोचा है आपने?
मैं यो निवेदन करीस कि आप मेहनत करो, संघर्ष करो और संघर्ष में कदे पग पाछो मत करो। और दूसरी चीज़ जो आप इंटरनेट की बात करिए, सोशल मीडिया की बात करिए, तो मारो निवेदन कि आप सोशल मीडिया रो, सोशल प्लेटफॉर्म्स रो पॉजिटिवली यूज करो, जिकर फायदो आप सबा ना मिल सके। जी
बिल्कुल, तो ये संदेश तो आपने युवाओं को दे दिया, लेकिन काफी उम्मीदें हैं आपसे लोगों को, जिस तरीके से आ, लोग आपको फॉलो कर रहे हैं और आपसे उम्मीद भी बहुत ज्यादा है राजस्थान के युवाओं को, सबसे ज्यादा राजस्थान की जनता को भी है, और आपने संघर्ष किया है जिसको लेकर आपकी काफी तारीफ भी हो रही है। क्या कहना चाहेंगे अपने फैंस को आप?
संघर्ष रविंद्र को नहीं करियो, संघर्ष तो वह तमाम लोगों करियो जो रात और दिन मेहनत करी। आप सोचो कि 2600 बूथ, तीन जिला, इतनी विधानसभा है, ये सारी कवर रविंद्र अकेलो कौन कर सके? ये तो तमाम वो लोग था जो रविंद्र बनर मेहनत करी। वह तमाम भाइयां ना ये जीत समर्पित करा और वह सबा ने कहना चाहूँ कि आप सबा भरोसे माथे, आप सबा विश्वास माथे रविंद्र पूरे तरीके में खरो उतरेला।
ravindra singh bhati के समर्थकों को क्या संदेश देना चाहेंगे? 4 जून को कैसी तस्वीर देखने को मिल सकती है?
ऐतिहासिक तस्वीर रहे है और ये जीत मैं जहाँ पहल कहो है आप सबा जीत है और आप सब बढ़िया मजबूती में काम करो, ये क्षेत्र वास्ते आप की पॉजिटिवली कर सका, ये वास्ते जो भी सजेशंस हुए वो आप छोटे भाई ना दियो। जी
बिल्कुल, तो देखिए जिस तरीके से आ, उन्होंने संदेश दिया है अपने आ, जो भी इनके समर्थक हैं कि साफ तौर पर ये जनता की जीत होगी और मेहनत इनकी आगे भी जारी रहेगी। हमारे सहयोगी नीरज भी कुछ सवाल पूछना चाहते हैं।
तो रविंद्र जी थे था कि खुद की जीत रहा तो दावो कर रहे हो, लेकिन ये बताओ राजस्थान में परिणाम अब की बार क्या करे वाला है?
देखो साहब, बाड़मेर jaisalmer सीट इतनी मोटी है कि वो बाहर निकले तो माना कदे मौको ही कौन मिले और बाहर निकले अजय तक चुनाव हो गया, पर जे निकले हो तो जरूर आपने बता दो। बाड़मेर हूँ कह सका आप ना,
दो बार से बीजेपी 25 की 25 सीट ला रही है, अब की बार नतीजा कितना उलटफेर?
चार तारीख को उठा पड़ जा है, बाकी स्थितियां भविष्य के गर्भ में है। जी
चुनाव के अंदर आप क्या देखते हैं? इस बार चुनाव में काफी मेहनत करी, लेकिन आपके जो भाई थे उनको लेकर के भी सवाल खड़े हुए कि वो बाहर से थे, लेकिन प्रचार में उन्होंने भूमिका निभाई, तो उनको बाहर जाने के लिए भी पुलिस ने कह दिया था।
जाहिर सी बात है कि प्रशासन तो आप काम करेला, हर संभव प्रयास करी कि कांकरी करे रोका। और बाड़मेर सीट एकमात्र एडी सीट थी जे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक और चुनाव लड़ रही थी। आप सोचो कि एक जो स्टूडेंट है उन्होंने तक उरे वास्ते एक ऑर्डर निकालियो गयो कि आप जिले में बाहर जाओ, तो बौखलाहट है हार रही। और एड़ा ऑर्डर देखे मैं हंड्रेड परसेंट निश्चित हुआ कि साहब हमें चुनाव आप पे हंड्रेड परसेंट निकाल ले, हाँ चुनाव जीत रहे हाँ, जद ये बौखलाहट वाला एड़ा आदेश तुगलक की फरमान सरकार निकाल रही है।
था के लिए कहे ये कहे जा रहे हो कि थे बीजेपी आइडियोलॉजी का हो जीत गया तो फिर बीजेपी में जाओगा।
देखो साहब, कठे जावा कठे नहीं जावा ये तो जनता तय करने वाली है। रविंद्र तो यार एक सिपाही है जो कहीं यार वास्ते काम कर रहे हो।
था का समर्थक कहीं कह रहे हैं?
समर्थक क्या है कि लांठा रो मजबूत रो, हमेशा जहाँ रहा हाँ और चार तारीख रो आप चुनाव जीते, पांच साल ये जनता वास्ते रात और दिन एक करा।
राजस्थान के लिए, बाड़मेर jaisalmer के लिए था को कोई संदेश?
बिल्कुल मैं तमाम भाइयों ने निवेदन करनी चाहूँ कि आप जहाँ हिम्मत रखिए वहाँ हिम्मत रखो। चार तारीख रहा पे विजय पताका फेरा और वो बाद रे मीना ये जनता जिके उम्मीद रे बेड़ो जिके भरोसे रे बेड़ो आपा माथे विश्वास एक जताई हुए, ये विश्वास रे माथे पे खरा उतरा।
अगला सवाल फिर शिवानी का है।
बिल्कुल, देखिए मेरा एक ये सवाल है कि जिस तरीके से आप पर आरोप लगाए जा रहे हैं, आपको देशद्रोही भी कह दिया गया और ये तमाम जो गंभीर आरोप आपके ऊपर लगाए जा रहे हैं, इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे कि आखिर क्यों आपसे आ, किस बात का डर है और आ, किस वजह से ये धमकियां भी आपको बार-बार जान से आ, मारने की मिल रही है और इसके अलावा इस, इतने बड़े गंभीर आरोप आपको आप पर लगाए गए हैं?
देखो साहब, मैं तो जो जिके दिन ये आरोप लगाया वो दिन कहो कि आप ये आरोप सिद्ध करो, रविंद्र राजनीति छोड़ दे है, मैं चुनाव छोड़ दे।
पर वो भी आरोप ना कई तरीके में सिद्ध कौन कर पाया। वहाँ कई सारा बौखलाहट है, हार री बौखलाहट है, ये बौखलाहट रे मीना हुआ कई सारा काम। पर सब जनता बहुत समझदार है। जनता ठा है साहब इतना दिन जद रविंद्र की जरूरत थी, जद रविंद्र देशभक्त तो जय आज चुनाव लड़न आगे आयो तो देशद्रोही हो गयो। तो जनता सब समझे है, हार रही हमारी बौखलाहट है और जनता आने वाले चार तारीख को ये ना जवाब भी देने वाली है।
लेकिन देखिए, राजस्थान में 25 सीटों पर बीजेपी दोबारा जीत को लेकर दावा कर रही है। कांग्रेस पार्टी भी कह रही है कि दो डिजिट में हमारी सीटें आएंगी। पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी साफ कह दिया कि दो डिजिट में तो हम सीट जीत रहे हैं। तो ravindra singh bhati अपने आप को कहाँ देख रहे हैं?
जनता के बीच में देख रहा हूँ, जनता के साथ में देख रहा हूँ और जनता के साथ में रह के काम कर रहा हूँ।
चलिए फिर बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो साफ तौर पर आ, सुना आपने कि जनता की जीत होने वाली है और जो ज़मीनी स्तर पर उन्होंने काम किए हैं, जनता को जो संदेश दिए हैं, उनका यही कहना है कि जनता का विश्वास है और उन्हीं के विश्वास पर चार जून को जो परिणाम आएंगे वो ऐतिहासिक होंगे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। शिवानी मिश्रा की रिपोर्ट, NDTV Rajasthan, दिल्ली।